नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज अड़तीस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये घर पर हैं, आगे की ज़िंदगी के विषय में जानना चाहती है, विशेषतम ग्रोथ नहीं मिल पाया है और घर मकान कब बनेगा, उसकी क्या अवस्थाएँ हथेली पर बनी हुई है, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर इनको जानना है। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे, चीज़ों को बड़ी गहराई और बड़ी स्पष्टता के साथ समझाने का प्रयास करेंगे और बताने का प्रयास करेंगे और आपके सारे ही डाउट्स को हम दूर भी करेंगे। तो इनकी हथेली क्या बता रही है, ये अपनी ज़िंदगी से बहुत ज़्यादा संतुष्ट नहीं है, इनको और भाग्योदय चाहिए, ये जितना एक्सपेक्ट करती है उस हिसाब से इनको कामयाबी नहीं मिलती है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? लाइफ में बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं मिल रही है, जिस हिसाब की ग्रोथ मिलनी चाहिए उस ग्रोथ में किसी ना किसी प्रकार की परेशानी है, तो ऐसा क्यों है? तो इन सारे सवालों के जवाब इनको चाहिए। हो सकता है कि आपके जहन में भी ये सवाल घूम रहे हों, आपके जहन में भी इस बात, ये बात आ रहा हो कि आपको भी ग्रोथ नहीं मिल पा रहा जिस ग्रोथ का आप हकदार हैं या फिर जिस ग्रोथ की आप तमन्ना और इच्छा करने वाले व्यक्ति हैं, तो वो ग्रोथ आपको किसी कारणवश नहीं मिल रहा, तो उसकी क्या अवस्थाएँ हैं, आखिर उसको हम कैसे देख सकते हैं और कैसे हम जान सकते हैं कि हमारा भाग्योदय इस ईयर में होगा, हमारा भाग्योदय इस ईयर में होगा, ये हम कैसे जान सकते हैं? तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले अपनी अपनी हथेली खोल लीजिए। इनके ऐसे क्यों प्रॉब्लम है पहले उस विषय पर विचार करेंगे, और इनकी आयु किस, इनकी आयु के किस के बाद, इनकी किस आयु के बाद इनकी ज़िंदगी में परिवर्तन होगा, इनके किस आयु के बाद इनकी ज़िंदगी में महत्वपूर्ण परिवर्तन होगा, उस बात को भी हम देखेंगे और समझेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है उन सभी लोगों के लिए जो व्यक्ति अपने ज़िंदगी पर ग्रोथ चाह रहे हैं, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं आखिर ऐसा हुआ क्यों। अगर हाथ को देख रहा हूं मैं तो वैसी कोई गड़बड़ी हाथ पे तो नहीं दिख रही, अगर हाथ देख रहा हूं मैं तो वैसी कोई गड़बड़ी हाथ पर तो नहीं दिख रही, ये तो मुझे स्पष्ट इनके हथेली बता रही है। अब कैसे नहीं दिख रही? एक बढ़िया जीवन रेखा ये वाली देख लो आप, और एक बढ़िया भाग्य रेखा दिख रही है, पहले सिर्फ दिख रही है, अभी ये भाग्य रेखा दिख रही है, सीधी जा रही है, तो भाग्य के लिए कोई भी समस्या नहीं। सूर्य रेखा छोटी छोटी सी बनी हुई है जो विशेषतम बड़े पद को नहीं इशारा कराती है, मतलब बस जिंदगी ठीक ठाक चलेगी इस बात का परिचय कराती है। तो वैसे कोई गड़बड़ी तो दिख नहीं रही।
अब गड़बड़ी कहाँ पर है? अब मन में एक जहन में प्रश्न होगा कि गुरुजी आप बोलते हैं भाग्य रेखा अगर हाथ पर हो तो ज़िंदगी में कोई टेंशन नहीं, ज़िंदगी में कोई समस्याएँ नहीं, इनके तो हाथ पर भाग्य रेखा भी है, तो फिर इनकी ज़िंदगी में समस्याएँ क्यों हैं, आखिर इनके ज़िंदगी में ग्रोथ कम क्यों है? अब देखो एक बात तो तय है कि जैसे आपकी हथेली है, प्रॉब्लम तो लाइफ में नहीं आएगा। अब ग्रोथ को लेके हो सकता है प्रॉब्लम आए, आप जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं या जितना आप प्रयास कर रहे हैं, आपको उस प्रयास के एवज में जिस प्रकार की सफलता मिलनी चाहिए वो तो नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी अब उसको समझो। इसका रीज़न है भाग्य रेखा। अब भाग्य रेखा क्या रीज़न है? अब देखो शुरुआती दौर से भाग्य रेखा स्मूथ थी, अभी जैसे जैसे भाग्य रेखा आगे बढ़ रही है ना, इस भाग्य रेखा में चमक कम दिख रहा होगा आपको। अगर आप ठीक से फील करेंगे ना तो एकदम पैनी भाग्य रेखा नहीं है, एकदम बहुत ज़्यादा सुई की तरह पतली भाग्य रेखा नहीं है, ये आपको प्रॉपरली इनकी हथेली बता और दिखा रही होगी। अभी आप ठीक से देखिए, यहाँ पर से यहाँ तक की भाग्य रेखा फिर भी ठीक है, लेकिन ये सर्टन इनके हथेली पर भाग्य रेखा का चमक खत्म हो गया और एक आयु के बाद चमक आ रहा है जो कि इनके चालीसवें साल के आयु के बाद है। चालीसवें साल के आयु के बाद ये एक ग्रोथ दिख रहा है, तो इनकी जो ग्रोथ होती है ना वो थोड़ी लेट होती है। अब इन इस ऐसे व्यक्ति के लिए कहा जाता है कि तीस बत्तीस साल के आयु के बाद ही ग्रोथ होती है। अब भाग्य रेखा में दिक्कत हो तो फिर परेशानी है। तो भाग्य रेखा में चमक कम होने की वजह से जातक की ज़िंदगी सामान्य हो जाती है। जैसे हम कहते हैं मिडिल क्लास फैमिली, सामान्य ज़िंदगी। अब अपने इच्छाओं की पूर्ति के लिए आप मेहनत कर रहे हैं और आप मेहनत करके अपनी इच्छाओं की पूर्ति कर रहे हैं, साथ ही साथ ज़िंदगी पर आगे बढ़ने के लिए प्रयासरत हैं। थोड़ी असफलता मिल रही है, थोड़ी सफलता मिल रही है, धीरे धीरे करके ज़िंदगी पर आगे बढ़ रहे हैं। इसको हम कहते हैं सामान्य ज़िंदगी। एक होती है बहुत गजब की ज़िंदगी, वो कब होती है? वो जब ही होती है जब आप अपने ज़िंदगी पर आगे बढ़ रहे हैं और आप आगे बढ़ने के दरमियान आपने काम किया कोई करोड़ों का, और वो करोड़ों का काम आपका फलित हो गया और उस कार्य में आपको तरक्की मिल गई, उस कार्य में आपके पास पैसे आ गए, उसको कहते हैं असामान्य ज़िंदगी की चलते राह चलते चलते ज़िंदगी पर धन लाभ, राह चलते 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 लाइफ में बहुत बड़ी बड़ी तरक्की, तो इसको कहते हैं असामान्य ज़िंदगी, जिसमें भाग्य रेखा महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है, साथ ही साथ बुद्ध रेखा भी करता है। अभी इनके हथेली पर मैं जब नेगेटिव पॉजिटिव दिखाऊंगा ना तो फिर चीज़ों को समझाऊंगा। जैसे कि इनके हाथ पर बुद्ध रेखा का अभाव है, तो किसी भी व्यक्ति के हाथ पर बुद्ध रेखा नहीं रहती है तो हो सकता है उस व्यक्ति की सैलरी पाँच पाँच लाख हो, हो सकता है उस व्यक्ति की सैलरी दस लाख हो, इसमें कोई संदेह नहीं है, मैं इसमें संदेह नहीं कर रहा। लेकिन वो व्यक्ति से अगर आप पूछोगे ना कि बचा कितना रहे हो तो नहीं बच रहा, सेविंग्स कितने तो जीरो हैं, ऐसी वाली भी स्थिति आ जाती है। जिस भी व्यक्ति के हाथ पर बुद्ध रेखा का अभाव रहता है तो बुद्ध रेखा होना पैसा जमा करने के लिए ज़रूरी होता है। या इसका दूसरा कंडीशन है या दूसरा पहलू है कि अगर आपके हाथ पर बुद्ध रेखा नहीं है तो जितनी आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में खर्चे हैं उतने ही पैसे आपके पास आ रहे हैं, तो वो पैसा खर्च हो जा रहे हैं। चूँकि आपके दैनिक ज़िंदगी में उस पैसे का बड़ा महत्व महत्व है, क्योंकि आपका कार्य उसी से कम कंप्लीट होना है, संपन्न होना है, बच्चों की पढ़ाई, अपने जो भी आपकी आवश्यकताएं हैं, दैनिक आवश्यकताएं, उनके पूर्ति के लिए आपके पास उतने ही पैसे आ रहे हैं। तो इस दूसरा मतलब ये भी हो सकता है बुद्ध रेखा का अभाव की वजह से जितने आपके खर्चे उतने आपकी कमाई है, जिसके बाद धन लाभ में दिक्कत है, धन संचय करने में बड़ी समस्या है, प्रॉपर्टी बनाने में समस्या है, प्रॉपर्टी विलंब से बन रहा है। तो अब इनका एक कंसर्न था प्रॉपर्टी को लेकर भी, उसको भी मैं देखूंगा और जानूंगा और समझूंगा। तो ये तो हो गई इनके बात जो कि ये सही ही बोल रही हैं कि उस हिसाब से ग्रोथ नहीं मिल रहा होगा। मैं आप श्योरली है कि व्यक्ति ऐसा सोचते हैं और व्यक्ति का ऐसा सोच हो जाता है कि मैं बहुत ज़्यादा परिश्रम कर रहा हूँ लेकिन मुझे सफलता नहीं मिल रही, ऐसा बहुत लोगों का सोच हो जाता है। इसका रीज़न ये है कि आपके ही साथ वाले उसको आपके ही इतना मेहनत करते आप देख रहे हैं और वो बहुत ग्रोथ कर जा रहा है और आप वहीं के वहीं हैं। तो ये सोच आना बड़ा लाजमी है ना, ये सोच डेवलप करना बहुत ईजी है, बहुत नॉर्मल चीज़ है, ये कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। तो ये अगर आपके अंदर है तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ऐसा सभी के साथ हो सकता है। लेकिन हाँ, अब उस व्यक्ति का भाग्य प्रबल होगा ये आप नहीं समझ पा रहे हैं या फिर नहीं समझना चाह रहे हैं, दो तरह की बातें होती हैं ना। तो ना आप नहीं समझ पा रहे हैं या आप नहीं समझना चाह रहे हैं। तो खैर इस बात पर भी उतना लोड नहीं है, जिसके भाग्य में जितना है वो उसको तो जरूर मिलता है। बस अपने ऊपर भरोसा रखना है, कॉन्फिडेंस रखना है और आगे बढ़ने के लिए प्रयास करना है। तो अभी पॉजिटिव चीज़ भी आपके हाथ पर है, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपके हाथ पर पॉजिटिविटी नहीं है। बस आपके एक मेन कंसर्न थे ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा बहुत से लोगों के साथ हो रहा होगा, बहुत डीमोटिवेट भी हो रहे होंगे वो कि मुझे ज़िंदगी पर कुछ भी नहीं मिल रही, लेकिन इतना तो गारंटी है कि आने वाले समय में आपको मिलना है। चूँकि आपके हाथ पर अगर गड़बड़ी है तो अच्छी भी चीज़ें कुछ होंगी, तो उसको आप कंसिडर करो, पॉजिटिविटी कंसिडर करो, पॉजिटिव सोच रखो, पॉजिटिव अप्रोच रखो, ज़िंदगी पर तरक्की तो मिलती है, आपको भी मिलेगी, कौन सी बड़ी बात है। तो भी पॉजिटिविटी इनके हाथ पर क्या है ना, तो ये रही इनकी जीवन रेखा और इस जीवन रेखा पर परस्पर तरक्की के योग हैं, तो ये डेफिनेट रूप से ज़िंदगी पर तरक्की को इंडिकेट करते हैं, बिल्कुल डाउट नहीं है। और पॉजिटिविटी में देखो भाग्य रेखा भले ही धूमिल हो, लेकिन अगर मैं ठीक से देख रहा हूं तो भाग्य रेखा हाथ पर तो है ना, तो कम साथ मिलना लेकिन साथ को जरूर दर्शाती है। आप उस व्यक्तियों से बेटर है जिसके हाथ पर तो भाग्य रेखा ही नहीं है, उससे आप कहीं गुना ज़्यादा बेटर है। आगे भी भाग्य रेखा ठीक ठाक दिख रही है और ज़िंदगी का लास्ट तक दिख रही है, तो ये पॉजिटिविटी है। सूर्य रेखा भी अच्छी खासी हाथ पर डेवलप कर रही है और कुछ एक प्रॉपर्टी के योग यहाँ से बन रहे हैं, ये सिंबल बन रहे स्क्वायर, ये स्क्वायर प्रॉपर्टी को दर्शाता है। हालांकि ये बहुत डार्क नहीं है तो एक आध प्रॉपर्टी तो बना ही देगा ये। और पॉजिटिविटी में ना माइंड रेखा बहुत ही अच्छी है, तो दिमाग की आप तेज़ हैं, इसमें भी डाउट नहीं है, इनसे इंसान दिमाग के शार्प होते हैं क्योंकि माइंड रेखा बड़ी अच्छी है। अब थोड़ा सा क्या होता है ना कि जब इंसान की ज़िंदगी पर वैसा कोई ग्रोथ ना दिखे, थोड़ा विचलित वो होता है, लेकिन फिर ये लोग शांत रहना ही पसंद करते हैं क्योंकि ये लोग चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से समझते हैं और जानते हैं। तो हृदय रेखा भी इनकी काफ़ी शार्प है, काफ़ी अच्छी है। बुध पे कई लाइन से इंसान तेज है, अपने अपने से भी आप कोई कार्य कर सकती है। अब देखो अड़तीस वर्ष की आपकी आयु हो गई है, कार्य अब नहीं करेंगे तो कब करेंगे? अगर आपको इच्छा है किसी प्रकार के कार्य में हाथ बटाने की तो आप करिए, बेशक करिए आप, क्या पता आपकी ज़िंदगी में परिवर्तन आ जाए, क्या पता आपकी ज़िंदगी में तरक्की आ जाए, ये भी तो हो सकता है। अभी मैं आगे देख रहा हूँ केतु पर्वत पर फिश भी आकस्मिक धन लाभ को बता रहा है। तो मैं उन तमाम महिलाओं से एक अनुरोध करना चाहूँगा कि घर पर बैठे रहने से क्या होगा। अगर कुछ कार्य आप करना चाह रही हैं तो ज़रूर करिए आप। ऐसे बहुत से महिलाएं हैं जो कार्य करके बहुत आगे भी बढ़ी हैं, लेकिन क्या है ना, आपको अपने भाग्य को बैठाना नहीं है, आपको अपने भाग्य को बढ़ाना है। तो इसके लिए कोई कार्य करना पड़ेगा, किसी कार्य का इनिशिएटिव आप ले सकते हैं अगर आपके पास समय बच रहा हो तो। अगर आपके पास समय बच रहा हो और आप काम करने में इच्छुक हो, दो टाइप की महिलाएं होती हैं, एक जिनको कार्य करने की इच्छा नहीं होती, एक जिनके पास समय नहीं होता। अगर आपकी काम करने की इच्छा है, आप भी इंडिपेंडेंट होकर पैसा कमाना चाहते हैं, अपने हस्बैंड का हाथ बढ़ाना चाहती हैं या खुद इंडिपेंडेंट होना चाहती हैं, जो जिनकी शादी नहीं हुई है, तो उन सभी के लिए यह अनुरोध है कि आप भी इनिशिएटिव लीजिए। क्या पता आपके इनिशिएटिव लेने के बाद आप बहुत बड़ी व्यापारी बन जाए या फिर आप बहुत सक्सेसफुल अपनी ज़िंदगी पर बन जाए। तो वो तो करना पड़ेगा ना, भाग्य को सुलाने से कुछ नहीं होता। आगे इनकी एक देखो तो मंगल रेखा भी ठीक ठाक दिख रही है, जुपिटर पर भी स्क्वायर है, बहुत ज़्यादा प्रभावी नहीं है लेकिन ठीक है। अभी तो हो गई इनकी लाइन्स के बस में पॉजिटिविटी। अभी मैं थोड़ा प्लैनेट्स पर विचार कर लूँ, इनका शुक्र ठीक है, बहुत अच्छा भी नहीं बहुत ख़राब भी नहीं, मंगल भी ठीक ठाक है। प्लैनेट्स मतलब मध्यम स्तरीय कंडीशंस में, चाहे चंद्रमा ले लो, सन मरकरी ले लो, जुपिटर ही ले लो, तो प्लैनेट्स भी बहुत ज़्यादा उभार लिए हुए कंडीशंस में नहीं है, लेकिन ठीक कंडीशंस में है, बहुत ख़राब भी नहीं है। ऐसा भी हम इसको नहीं कह सकते कि ये बहुत डल है, बहुत ख़राब है, ये कहना अनुचित है, ये है भी नहीं। तो ये तो एक बात हो गई इनके हाथ पर, यहाँ पर से इनकी पॉजिटिविटी कंप्लीट हो गई। अभी थोड़ा मैं नेगेटिव चीज़ पर विचार करूंगा, क्योंकि आप पॉजिटिविटी को समझ रहे हैं ना, तो अपनी नेगेटिविटी को भी समझिए, ताकि उसके लिए आप कुछ रेमेडी कर पाओ, ताकि उस नेगेटिविटी को बेहतर करने के लिए, मतलब उस नेगेटिविटी को पॉजिटिविटी में कन्वर्ट करने के लिए आप कुछ रेमेडी कर पाओ। तो नेगेटिविटी क्या है इनके हाथ पर? जुपिटर गड़बड़ है, थोड़ा सा रहा, ग्रोथ में थोड़ी प्रॉब्लम्स आती है लाइफ में। लाइफ में जातक को ग्रोथ करने में थोड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, ग्रोथ में थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। और ये चूंकि जुपिटर थोड़ा सा दबाव लिए हुए कंडीशंस में था, तो ये इस बात का परिचय जरूर कराता है। अभी मैं आगे देख रहा हूं इनके हाथ पर, तो ये और तो ये नेगेटिविटी है ना, बुध रेखा में गड़बड़ी है, तो धन संचय करने में थोड़ी समस्याएं आती हैं। बाकी भाग्य रेखा बहुत धूमिल होने की वजह से इसके जो फल आने चाहिए वो थोड़े कम आते हैं, तो वही थोड़ी सी इनसिक्योरिटी बनी रहती है कि कब ग्रोथ मिलेगा, कब आगे बढ़ूंगी, ऐसी वाली। बाद बाकी वैसे कोई खास नेगेटिविटी और हाथ पर है नहीं, बहुत नेगेटिव चीज़ें ही मैं बताता हूँ नेगेटिव संदर्भ में। बाकी तो मध्यम स्तरीय प्लेनेट हो, उच्च स्तरीय हो, वो नेगेटिव सेंस में नहीं उसमें बात किया जाता, वो परिवृत्ति होती है आपके हाथ पर ग्रहों की। तो यही कुछ इनकी नेगेटिविटी थी। बाकी इनके प्रश्न थे प्रॉपर्टी को लेके, तो देखिए जो लाइंस, जो अवस्थाएं आपके हाथ पर बन रही है ना, तो 40-42 इयर्स के बाद प्रॉपर्टी के योग को बता रही है। तो बहुत चांसेस हैं कि चालीसवें साल की आयु के बाद प्रॉपर्टी के सुख से आप आ, आपको ज़िंदगी पर प्रॉपर्टी का सुख जरूर मिले, ये इसके बहुत चांसेस हैं चालीस वर्ष की आयु के बाद, और एक से ज़्यादा भी बन सकता है अगर आपके हस्बैंड के हाथ पर ज़्यादा क्लियर कट हुआ तो। तो यहाँ पर से ये चीज़ हो गया। बाकी दूसरे प्रश्न थे आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, अभी तो काट लिया आगे कैसे काटूंगी। तो देखिए मैं एक चीज़ बताता हूँ, मैं कह रहा हूँ ना कि आपके हाथ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, जीवन आपकी स्मूथ ही रही है। हाँ थोड़ा सा इंसान की आवश्यकताएं की पूर्ति में अगर कुछ कमी आ जाए तो इंसान के मन में बहुत प्रकार की चीज़ें चलने लगती है, तो वो अलग बात है, उस पर मैं डिस्कशन नहीं करना चाहूँगा। लेकिन जीवन रेखा पर कोई राहु रेखा मुझे नहीं दिखी। तो जब जीवन रेखा पर कोई राहु रेखा नहीं रहती तो ऐसे व्यक्ति ब्लेस्ड होते हैं। बड़ी असीम कृपा इन लोगों की ईश्वर पर, ईश्वर की बड़ी असीम कृपा इन लोगों पर होती है। तो वो चीज़ तो आपके हथेली जरूर बता रही है, इस बात से मैं बिल्कुल भी आपको वंचित नहीं रखना चाहूँगा। तो जीवन रेखा बड़ी स्पष्ट, बड़ी अच्छी है और शुरुआती दौर से प्रगति के योग थे तो अच्छे परिवार से होती है, वैसे कोई दिक्कत नहीं होती। ट्रायंगल्स थे जो कि डिग्री पूरे करने के योग थे, इंडिपेंडेंट आप हो चुकी हैं लगभग आप उन्नीस वर्ष की आयु में, एक तरक्की भी थी। बीसवें में कोई प्रॉब्लम था, फिर life line बहुत ही अच्छी थी, एक तरक्की के योग बने थे आपके महज पच्चीस वर्ष की आयु में। पच्चीस के बाद भी life line अच्छी है, एक तरक्की के योग आपके इकतीस वर्ष की आयु में थे, फिर जीवन चल रही है, हल्की हल्की सी राहु रेखा है। नॉर्मल बत्तीस वर्ष के बाद हल्की हल्की स्ट्रगल्स आप फील कर रही होंगी। एक आप उनचालीसवें साल में तरक्की है, फिर एक आपके चालीसवें में है, फिर तैंतालीसवें साल में कुछ अचीवमेंट तो होगा, चौवालीस में पैंतालीस में प्रोग्रेस लाइन है। पैंतालीस के बाद भी कंटिन्यू आपकी जीवन रेखा बहुत ही स्ट्रांग है आपके पैंसठ वर्ष की आयु तक। पैंसठ वर्ष के बाद भी एक फिशनुमा आकृति है और जीवन रेखा इसको भी हम मान सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो आयु दीर्घायु है, आयु को लेकर विशेषतम समस्याओं का योग नहीं है। एक फिशनुमा आकृति आकस्मिक धन लाभ और life line के पावर को इंक्रीज करता है। तो जो जीवन रेखा आपको नब्बे साल की आयु प्रदान करती है वो सौ साल की करने लगती है। कहने का अर्थ है कि आयु में बढ़ोतरी कराता है, पावर को इंक्रीज करता है। आप ज्ञानी व्यक्ति होते हैं। केतु पर्वत का फिश बिजनेसमैन के हाथ पर होता है, धन संचय करने में मदद कराता है, साथ ही साथ बिजनेस के गुण को इंक्रीज कराता है और कम इन्वेस्टमेंट में ज़्यादा पैसा कमाते हैं वो लोग। मतलब कहीं उन्होंने इन्वेस्ट किया, कोई प्रॉपर्टी में किया, कहीं कहीं और कर लिया, तो उसके लिए उनको धनलाभ जिंदगी पर होता है केतु पर्वत पर फिश रहे तो। तो ये तो हो गए इनके नेगेटिव पॉजिटिव इनके प्रश्न। अभी इनके हथेली का हम जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। ये आ गया इनका स्क्वायर पाम, मध्यम एज का सफलता को पाते हैं। पेरेंट्स ठीक ठाक है, बहुत अच्छी भी नहीं, बहुत गड़बड़ भी नहीं, ऐसा भी नहीं कि बहुत गड़बड़ है, ऐसा भी नहीं कि बहुत हाईली डेवलप्ड है, ये दोनों ही चीज़ है। गुलाबी है, धन को अट्रैक्ट करती है, पैसे की दिक्कत नहीं होती। बाकी ज़बरदस्त इनका थंब है, बढ़िया व्यक्तित्व है, ऐसे इंसान शानदार व्यक्तित्व के होते हैं। थोड़ी सी कभी कभार घबराहट की समस्या होती है, लेकिन यवा करती है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। ये भी आपके हथेली मुझे बता समझा रही है। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन से व्यक्ति काफ़ी महत्वाकांक्षी है। सेकंड फेलेंज बड़ा है तो इंसान काफ़ी स्वाभिमानी भी होते हैं, ऐसा नहीं कि ये स्वाभिमानी नहीं होते हैं। किसी से ना एक रुपया लेने का ये लोग लोभ रखते हैं, ना फालतू की बातें करने पर ही इंटरेस्टेड होते हैं। बाकी ज़बरदस्त थंब है, वही बात है ना कि अपने वैल्यू को इंसान खुद से बनाता है, अपने वैल्यू को इंसान खुद से खराब करता है। तो ऐसे व्यक्ति खुद से अपने वैल्यू को बनाने के लिए जाने जाते हैं और समझे जाते हैं। तो बढ़िया थंब है। फिर देखिए समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे व्यक्ति, बहुत समझदार, फिंगर पर कई लाइन से इंसान दिल के भी अच्छे हैं। दिल में भी कोई किंतु परंतु नहीं, किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं, हमेशा लोगों के विषय में अच्छा सोचना। जुपिटर फिंगर थोड़ी सन की बड़ी हिम्मती है। सैटर्न फिंगर हिम्मत को दर्शाता है। सन मरकरी का अटैचमेंट आपके टैलेंटेड होने का परिचय कराता है। कोई गुणी है आप, घर का काम ही अच्छे तरीके से आप कर लेती होंगी, खाना पीना बढ़िया बना लेती होंगी, तो गुणी है, गुण से ऐसे व्यक्ति जाने जाते हैं और गुण डेवलप भी करता है अर्ली एज से। सन फिंगर काफ़ी अच्छी है आपकी, तो आपकी मेहनत का परिचय करा रही है। जातक हिम्मती, मेहनती के साथ साथ हिम्मती भी है। बुध फिंगर फर्स्ट फैलेंज के ऊपर है तो ये इंडिकेट कर रही है कि ऐसे व्यक्ति कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल होते हैं। एक व्यक्ति होता है जो अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर पाता, जो अपनी बातों को दूसरे के समक्ष रख नहीं पाता, समझाने में असमर्थ रहता है। लेकिन जिनकी बुध फिंगर लंबी है वो व्यक्ति कह सकते हैं कि वो व्यक्ति वाचाल होते हैं, वो व्यक्ति, उन व्यक्तियों की वाक्पटुता बड़ी अच्छी होती है, चीज़ों को समझाने की बड़ी अच्छी क्षमता होती है, क्योंकि चीज़ों को समझने की बड़ी अच्छी कैपेसिटी होती है, बड़ी गहराई के साथ किसी भी चीज़ों को ऐसे व्यक्ति समझने के लिए हमेशा अग्रसर रहते हैं। और फिंगर देखा जाए तो लंबे खड़े हैं, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी, वाक्पटुता काफ़ी अच्छी, अच्छा स्ट्रेंथ, अच्छे स्टेमिना। स्टेमिना मतलब किसी भी कार्य को बड़े देर तक कर पाना और कहीं ना कहीं घबराना नहीं, परेशान नहीं होना, मेहनत से किसी भी कार्य को करना, संपन्नता के तो और ले जाना, वो वाली एबिलिटी है आपके अंदर, वो वाला पोटेंशियल है आपके अंदर। अभी मैं आगे देख रहा हूँ तो यहाँ से दबाव है तो थोड़ा स्ट्रगल रहता है, सामान्य है। एक ही इसके बाद जुपिटर अच्छी है, सेवा भाभी है, दूसरे की मदद करना चाहती हैं, और ये स्क्वायर है तो बत्तीस वर्ष के बाद की ज़िंदगी को थोड़ा ठीक बता रही है। बाकी थोड़े से इन लॉस से हल्की फुल्की प्रॉब्लम्स रहती है। मस्तिष्क रेखा देखा जाए तो मस्तिष्क रेखा वैसे कोई खराब नहीं है, बढ़िया है, थोड़ी बहुत तनाव है, ये हल्के हल्के लाइंस जो है ना कुछ ट्रायंगल से जो नेगेटिविटी को जरूर दूर कर रही है। बाकी हृदय रेखा भी आपकी काफ़ी अच्छी दिख रही है मुझे, स्ट्रॉन्ग हृदय की आप मालकिन हैं और ज़्यादा इमोशनल भी नहीं, ज़्यादा रूड भी नहीं, ठीक है, बैलेंस पर्सनैलिटी है, बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग की बहुत तंदुरुस्त, इस पर भी कुछ त्रिभुजा नुमा आकृति दिख रहे हैं जो इसके भी नेगेटिविटी को दूर कर रहा है। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती है, स्ट्रांग भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक है, भाग्य का साथ तो मिलेगा, मतलब जिंदगी जैसे चल रही है ना वैसे धीरे धीरे करके आगे बढ़ती रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। लाइन ऑफ एजुकेशन बढ़िया है, इंसान बेसिक नॉलेज बड़ा अच्छा होता है इंसान में, नो डाउट। सूर्य रेखा बहुत दूर नहीं पहुंच रही है तो इसका अर्थ होता है कि बहुत विजिबल ना होने की वजह से जातक थोड़े एमलेस होते हैं, वो कुछ नहीं कर रहे होते हैं लाइफ में। ये वाली परिचय तो आपकी सूर्य रेखा मुझे करा ही रही है। कुछ तो आपके ट्राई इस चतुर्भुज नुमा आकृति हैं जो कि चालीसवें साल की आयु के बाद है, बाकी हल्की फुल्की सी रेखा है जिसका कोई अहमियत नहीं है। हालांकि सूर्य रेखा बहुत विजिबल ना है तो जातक नहीं इनिशिएटिव लिए हैं, अर्न नहीं कर रहे हैं, अर्निंग कम हो रही है।
या फिर कह लो कि ये लोग इनिशिएटिव नहीं लेना चाह रहे हैं। सूर्य रेखा ठीक ठाक है, मिला जुला के ठीक है। अगर आप इनिशिएटिव लेती है तो कुछ आपको सफलता भी ज़िंदगी पर मिल जाएगी, फिर तो सूर्य रेखा बड़ी बनेगी ना। ऐसे हल्की हल्की बड़ी बन रही है, लेकिन अभी सामान्य रूप से अवस्थित है। आगे देखा जाए सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, स्ट्रांग लाइन से, दिमाग की तेज़ है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल भी आपके दिमाग में कोई बातें नहीं चलती, दिमाग काफ़ी तेज़ चलता है ऐसे लोगों का, काफ़ी तेज़। सूर्य रेखा अगर आपको और विजिबल करना है, कुछ अपॉर्चुनिटी लाइफ में चाहिए, सूर्य रेखा जितनी ज़्यादा विजिबल हो थोड़ी अपॉर्चुनिटी को भी दर्शाती है। तो आप रोजाना सूर्य को जल दीजिए, रोजाना सूर्य को जल देने से आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा, इस बात की गारंटी है। दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त है, हाईली एनर्जेटिक है, मंगल काफ़ी अच्छा है, तो पराक्रमी होते हैं ऐसे लोग, मतलब ज़िंदगी पर किसी भी कार्य को करने के लिए काफ़ी समर्पित होते हैं, पराक्रमी होते हैं और अपने पराक्रम, डेडिकेशन, समर्पण के दम पर लाइफ में बड़े अचीवमेंट्स को भी पाते हैं। ये भी बात आपके हथेली ही मुझे समझा और बता रही है। तो दोनों मंगल काफ़ी बढ़िया हैं। चंद्रमा अच्छा है, पैसे के फ्लो बढ़िया होती है, ठीक ठाक पैसे आते हैं, दिमाग भी शांति रहता है। केतु परत पर फिश है, आकस्मिक धन लाभ को बता रहा है। आगे की भाग्य रेखा ठीक है, बहुत ठीक तो नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी चल रही है तो ठीक ही है। जब भाग्य रेखा चले तो ठीक है, छत्तीस वर्ष के बाद भी ठीक है, चालीस वर्ष के बाद वैसे महत्वपूर्ण है। और चालीस वर्ष के बाद ना भाग्य रेखा के एक दो ब्रांचेस और भी हैं, तो ज़्यादा बेनिफिट को दर्शा रही है। आगे की भाग्य रेखा भी ठीक है। स्क्वायर तो मैंने बता ही दिया। बुद्ध रेखा का अभाव है, थोड़े धन संचय में प्रॉब्लम आती है, बाकी जीवन रेखा अच्छी है। आयु दीर्घायु, वैसे आयु को लेकर वैसे टिप्पणी नहीं की जाती है, हालांकि इस केस में इंसान लंबे बसते हैं। बाकी मंगल रेखा भी ठीक ठाक है, लग्जरी के लाइन से वो तो मिलेगा आपको। थोड़ा स्ट्रेस रहे हैं, शुक्र थोड़ा दबाव में रहा है तो थोड़ी बहुत डायबिटीज़ की प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम, इस चीज़ का ये परिचय तो कराती है और इनको है भी शायद। बाकी ये देखो स्ट्रांग यहाँ पर लाइन से मनी मैनेजमेंट ठीक है, वैसे अपना प्रॉपर केयर करो आप, ये ज़रूरी है आपके लिए। मंगल बढ़िया है तो किसी प्रकार की बीमारी से लड़ने की क्षमता तो होती है, थोड़ा सोचती जाता है, लेकिन क्या फ़ायदा सोच के, सोच सोच के तो बीमार हो गई हैं आप, अब मत सोचिए। मंगल बढ़िया है तो पराक्रमी है, बस अपने कार्य पर ध्यान दीजिए, ईश्वर की आराधना करिए, ज़िंदगी भर सब ठीक हो जाएगा। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर, सब्सक्राइब कर दे। व्यक्तिगत रूप से मैं शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर इसको मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।